इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
Otitis media, otitis means infection, inflammation. ये मीडिया मतलब है दरमियान, internal. Most commonly affect pre school children. Presentation school से पहले जो most commonly affect pre school children. Presentation upper respiratory symptom, ear pain, fever, vomiting. Most virals 60%, para influenza virus, SV, rhino virus, adeno virus. ये वायरस लगा रहे हैं कि इन्फ्लुएंजा हो सकता है और बैक्टीरिया 40% है, वायरल ज़्यादा है, 60% वायरल है। Most cause by the streptococcus, pneumoniae, haemophilus influenza, Moraxella, catarrhalis और स्टेफेस, स्टेफ, और ये वायरस के नाम है जी, उसके बैक्टीरिया के जो नीचे लिखे हैं। मैंने आपको कहा कि इन्फ्लुएंजा आपके पास है, न्यूमो है आपके पास। अगर आपके पास ये कोई भी और वायरस नहीं है तो आप ट्यूबरकुलोनियम का इस्तेमाल करें, आप बेसिलिनम का इस्तेमाल करें, और आपका कै पेन जो है ना वो और बहुत सारी दवाइयाँ लिखी हैं, जैसे कैमोमेला है, बेलाडोना है, सिलेशिया है, लेकिन मैं आपको अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में आपको कभी भी किसी और दवाई की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप पल्साटीला का इस्तेमाल करें। मैं कोई पच्चीस, जब मैंने शुरू की प्रैक्टिस शुरू की शुरू की तो मेरे पास एक कान पेशेंट आया, उसके कान बह रहे थे, बच्चा था, तो मैंने सिलेशिया उसको दे दी। वो अगले दिन ही बच्चे को खातून वापस लेके आ गई। वो कहने लगी जी कान तो मेरा बिल्कुल ही बंद हो गया बहना, लेकिन ये रात भी नहीं सोया और हमें हम भी नहीं साथ इसके सोए, इसके कान में बहुत दर्द था। तो मैंने समझ गया कि सिलेशिया ने जो पस स्क्वीज़ की और पॉसिबिलिटी है कि इन्फेक्शन जो है जो है आपका कॉक्लियर नर्व पे जाके पड़ा, क्योंकि साथ कॉक्लियर नर्व पड़ी हुई है और कॉक्लियर नर्व पे प्रेशर पड़ा तो उसने पेन क्रिएट कर दिया। पेन तभी क्रिएट होगा जब नर्व इन्वॉल्व हो जाएगी। मैंने फ़ौरन उसको ना पल्साटीला वन की डोज दी और मेरे बैठे बैठे उधर ही मैंने दी। मैंने कहा थोड़ा वेट करके, कोई शुरू की प्रैक्टिस थी, अभी इब्तदाई ज़माना था, तो मैंने पल्साटीला दी। हालांकि मोलिन ऑयल दो जी, फलाना दो जी लिखा हुआ है ना, तो मैंने मैंने ज़िंदगी में शुरू में मैं मोलिन ऑयल लेके आया शुरू में, फिर मैंने उठा के फेंक ही दिया उसको।
पल्साटीला मैंने वन एम दी, बच्चा थोड़ी देर में ठीक हो गया, कान फिर बहना शुरू हो गया, कान बहना शुरू हो गया, दर्द खत्म हो गया। मैंने कहा ना कि पल्साटीला का मोड ऑफ एक्शन मेडिसिन का क्या है कि बाहर के रोग डिस्चार्ज करा देगी, दर्द ठीक हो गया। वो दिन तो आज दिन तो मैंने कान में पल्साटीला ही दी है और कभी नाकामी नहीं हुई। आप सेफली क्या कर सकते हैं, एक ट्यूबर दें, एक मेडोरिनम की डोज दें, एक और सेव करना चाहते हैं तो आगे के रुख तो ग्रेफाइट दे दें और पल्साटीला दें, आपका कान जो है ना otitis media, उसके बाद आपके पास काली म्योर है, उसके बाद आप आपके पास फेरम फास है, उसके बाद आपके पास कैमोमेला है, आपके पास बेलाडोना है, आपके पास स्लेशिया है, ये सारी जो है ना otitis media की दवाइयाँ हैं। फिर आपके पास सिस्टस है, सिस्टस, सिस्टस भी बड़ी मज़े की दवाई है कान के अंदर। तो अगर आपके पास वो जो कल्चर होके आ गया या डायग्नोज आ गया, आ गया वायरल है, बैक्टीरियल है, लेकिन ट्यूबरकुलोनियम बहुत हद तक कवर कर लेती है। लेकिन आपके पास आप इन, उसके नज़ला इन्फ्लुएंजा भी दे दें, न्यूमोकोक्सिन भी दे सकते हैं। लेकिन आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप ट्यूबरकुलोनियम दे दें, आप बेसिलिनम दे दें, राइट जी। Otitis media नाम बड़ा मुश्किल से है, लेकिन कान के इंटरनल इन्फ्लेमेशन को ओटाइटिस मीडिया करते हैं। सीवियर पेन में आता है बच्चा, चीखो पकार पड़ी होती है। फंगस की वजह से भी हो सकता है, फंगस की वजह से भी हो सकता है, तो आप उसको दे दें। आपकी जो फंगल का है हमारा सॉरी कैनाडीडा दे सकते हैं। बल्कि मैं फंगस को यीस्ट जिसको कहते हैं वो भी मैं इस दफ़ा वो इलियस से बनवा के ले, yeast, yeast, Y E S T, yeast, क्योंकि as a current inter current remedy आपको जब ऑब्स्ट्रक्शन होती है तो फिर उनको रिमूव करने के लिए इन दवाओं की ज़रूरत होती है। और इसमें लेटर ऑन ये जो अगर आप इसका अगर पस है, इन्फ्लेमेशन है, कुछ निकल रहा है तो उसका कल्चर भी है, बहुत ज़्यादा सूडोमोनास और इस किस्म के बैक्टीरिया यहाँ मिलते हैं। तो आप उस हमारे पास तो बेशुमार नोसोड्स हैं, सूडोमोनास का भी है, इकोलाई का भी है, बाकी भी हैं, आप उसमें से एक आध अप्लाई कर दें। लेकिन मैं यही कहता हूँ कि अगर आपके पास कोई नहीं तो आप ट्यूबरकुलोनियम दे दें। काली म्योर फेरम फास बहुत अच्छा जो इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस को रोकती है, आप दो सौ में अल्टरनेटिव करके काली म्योर फेरम फास देंगे तो वो भी ठीक कर देगा। लेकिन पल्साटीला कमाल है।
पल्साटीला का मोड ऑफ एक्शन आपको मैं देखा ना, मैंने यहाँ पे ग्लाइकोमा इधर कहाँ कहाँ मैं आपको बता रहा हूँ, इसको इसको फोकस करें, ये निकाल बाहर फेंकती है चीज़ों को। और जो ही नर्व पे प्रेशर कम करना है आपने, याद में रखें, नर्व पे ओक्लियर ओक्लियर नर्व पे प्रेशर आ रहा है, कॉक्लियर नर्व पे प्रेशर आ रहा है, ये प्रेशर रिलीज करना है आपने नर्व से। जो ही आप प्रेशर रिलीव करेंगे आपका पेन ठीक हो जाएगा। और प्रेशर रिलीज करना है कॉजेटिव फैक्टर को एड्रेस करके। लेकिन हमने कहा सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हैं, एक एक चीज़ को उसकी प्रेजेंटेशन को डिस्कस किया, उसके कॉजेटिव फैक्टर को एड्रेस किया, उसके मैकेनिज्म को डिस्कस किया, और उसी तरह दवाइयाँ भी बताई। नेक्स्ट, ओटाइटिस एक्सटर्ना, इसकी तस्वीर है, उसकी भी थी तस्वीर, वो नहीं दिखाई। अच्छा ये भी दिखा, ये जी एक्सटर्ना, एक्सटर्ना नाम से ही है, ये मीडिया वाली है। अच्छा, most common effect externa, otitis inflammation, सोजन, externa auditory canal, usually cause by the staph aureus और सूडोमोनास। देखें आप, सूडोमोनास आ गया एक्सटर्नली, ये पास अंदर भी चला जाएगा, अभी तो एक्सटर्नल एरिया में देख रहे हैं ना, ये पेनिट्रेट भी कर जाएगा ना, ये पेनिट्रेट भी कर, वही चीज़ें हैं यहाँ भी जो मीडिया में और इसमें भी वही चीज़ें आती हैं। प्रेजेंटेशन के ईयर पेन होगा, ईयर फुलनेस होगी, जॉ पेन पूरा, ज़ाहिर है यहाँ आया एक्सटर्नल है तो ये सारी ये इस फेशियल नर्व्स को इसको भी इन्वॉल्व कर लेगा। Physical examination, pulling the auricles, reproduce pain, there is a erythema and local cellulitis of external ear, यहाँ स्वेलिंग हो जाएगी, सोजन हो जाएगी और इन्फ्लेमेशन क्रिएट करेगी। ठीक है जी, पैटर्न वही है, मतलब एक्सटर्नल आ गया, इंटरनल आ गया, मीडियल आ गया, आपने फोकस उसी तरह करना, घबराना कोई बिल्कुल नहीं है। समझ आइए ना आपने, आपने इमरजेंसी डील करनी है। और मैं आपको ये बताऊं कि आप इतने खुश होंगे, इतने खुश होंगे कि यार homeopathy किस तरह दर्द ठीक करती है। वहां जाके पेन किलर लगेगा, एंटीबायोटिक लगेगी, वो आठ दिन का कोर्स देंगे, और यहाँ शाम तक घंटे में, आधे घंटे में, मिनट में बच्चा ठीक होकर घर पहुंचा होता है, बंदा ठीक होकर घर पहुंचा होता है।
homeopathy जितनी क्विक असर करती है, दुनिया की कोई साइंस इतना क्विक असर नहीं करती। मैंने इसका मोड ऑफ एक्शन, मैंने इसकी फंक्शंस को पहले भी कई दफ़ा एलिब्रेट किया और बहुत सारे इंटरनेशनल मीडिया पे किया, टेलीविज़न पे किया कि जितना जल्दी आप ज़बान पे किसी चीज़ का टेस्ट महसूस करते हैं, homeopathy दवाई इतनी जल्दी काम शुरू कर देती है। और बाज़ दफ़ा आप ज़बान पे रखते हैं, आप यूं होते हैं तो मरीज़ से पूछते हैं, कहते हैं दर्द सेटल हो गया, ठीक हो गया। तो ये रूटीन की हमारी प्रैक्टिस है। और याद रखें कि अगर आपने एक्यूट प्रैक्टिस बना ली, आपने एक्यूट इमरजेंसी डील कर ली, तो आप क्रॉनिक इमरजेंसी, क्रॉनिक ट्रीटमेंट को भी डील कर लेंगे। उसकी वजह है कि जब किसी के गुर्दे में दर्द होता है ना, जिस गली से निकलता है, जिस घर से निकलता है, वो पूरे घर को पता होता है, चीखो पुकार उसकी कि जा रहा है, कान का दर्द है जा रहा है, दांत का दर्द है जा रहा है, सर का दर्द है जा रहा है। तो जब वो वापस आता है तो पूछता है लोग, हाँ जी ठीक हो गया मरीज, हाँ जी ठीक हो गया। किससे ठीक हुआ जी? वो अच्छा homeopathy से ठीक हो गया, हाँ बाबा जी बाबा। फिर वो दूसरा भी दौड़ेगा, तीसरा भी दौड़ेगा। तो हम जो एक रेवोल्यूशनरी वर्क कर रहे हैं, हम रेवोल्यूशनरी वर्क इसलिए कर रहे हैं कि हम इमरजेंसी ये टॉपिक शुरू ही मैंने इसलिए किया कि हम दुनिया को ये साबित करें और दुनिया को हम बताएं कि हम बहुत अच्छी इमरजेंसी डील कर सकते हैं। मैं मैं तो करता ही हूँ, मेरे कुछ और दोस्त भी करते होंगे, लेकिन हम ये कर, कहते हैं कि ये सा, सारी हर सतह पे ये डील होनी शुरू हो जाए। और ये लेक्चर के पीछे बहुत सारी एफर्ट है, बहुत सारे एक्सपर्ट इसके पीछे काम कर रहे हैं जो आपको डिलीवर हो रहा है, और बहुत सारा क्लिनिकल एक्सपीरियंस आपको शेयर हो रहा है। इसलिए इसको आप अपनाएं। और इमरजेंसी में आप जब मुकाम बनाएंगे, आप जब दुनिया में इमरजेंसी ट्रीटमेंट homeopathy से बेहतर शुरू हो जाएगा, मरीजों की तादाद यूं बढ़ेगी, और मरीजों की तादाद बढ़ेगी तो फिर रेवोल्यूशन आएगा। क्योंकि मैं अक्सर क्रॉनिक डिजीजेज हम डिस्कस करते रहते हैं, लेकिन एक्यूट की मैंने इसको भी मैं करता रहता हूँ, लेकिन हमने सीरीज इसलिए शुरू की कि ये कंसेप्ट को मैं ब्रेक करूं कि homeopathy इमरजेंसी को ठीक नहीं कर सकती। homeopathy उनसे बहुत अच्छा और बहुत क्विक ठीक करती है। और इसमें पोटेंसी का भी बड़ा रोल है कि आप यहाँ बिल्कुल दरमियानी पोटेंसी का इस्तेमाल करें ताकि आपको क्विक रिजल्ट, मतलब वन एम का इससे स्टार्ट करें, बच्चों में दो सौ दे दें, बड़ों में स्टार्ट ही वन एम से करें तो आपको आपको क्विक रिजल्ट मिले। इसको कहते हैं quick prescribing and quick result. आप जल्दी प्रिस्क्राइब करें और जल्दी आपको रिजल्ट आना चाहिए। और उसके लिए यूं ही है ना कि आपको आपको पता हो otitis media क्या होता है, आपको पता हो कि एक्यूट ग्लाइकोमा क्या होता है, आपको पता हो कि रेटिनल डिटैचमेंट क्या होती है, आपको पता हो कंजंक्टिवाइटिस क्या होता है, ये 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 चीज़ें तो आपको पता होनी चाहिए ना। और फिर दवाइयाँ आपको पता हो, और दवाइयाँ मैंने इतना बोझ आप पे डाला ही नहीं है यार, मैंने तो आप पे बस दो दो चार चार तीन तीन दो, इतनी तो ज़रा आप डॉक्टर हैं, आपको इतनी, और इसी में आपको रिजल्ट प्रोड्यूस होना चाहिए। नेक्स्ट, ये क्या हो गया? Mastitis is a complication of poorly treated untreated otitis media. वो कहता है कि अगर आपने गलत ट्रीट कर दिया क्या तो मोस्टाइटिस हो जाएगा, वो सारा एरिया स्वेल कर जाएगा, गलत ट्रीटमेंट कर दिया। दवाइयाँ आप डी ट्रैक हो गए, आपने फोकस नहीं किया, आपने बात को समझा नहीं है, तो आपने गलत ट्रीट कर दिया। प्रेजेंटेशन फीवर होगा, हेडेक होगा, ईयर पेन होगा, और हिस्ट्री में पता चलेगा कि काफ़ी दिन हो गए हैं। तो जब काफ़ी दिन हो गए हैं तो otitis media जो है वो कॉम्प्लिकेशन में चला गया है। दवाइयाँ वही हैं, दवाइयाँ वही हैं, ये खा के दवाइयाँ बाहर से आया होगा, ये भी आपको यहाँ आपको फौरन नक्स वोमिका देनी पड़ेगी, क्योंकि ये डायरेक्ट आपके पास अप्रोच नहीं इसने की, ख़राब करके आ गया ना आपके पास। अगर homeopathy से ख़राब करके आया तो नक्स वोमिका दें, वो तो एलो एलोज दें, और अगर एलोपैथी से ख़राब करके आया तो नक्स वोमिका दें। और ऐसे केसेस में मैंने देखा कि आपने नक्स दी ना, फौरन ट्यूबर दी, इवन जो लॉस है ईयर का, आपका कान सुनना बंद हो जाता है, तो हम यकीन माने मेरी जो रूटीन की प्रैक्टिस, एक डोज नक्स ही देते हैं, अगर पेन नहीं, अगर पेन है तो फिर नक्स ट्यूबर दे के पल्सटीला में दे देते हैं, सेटल हो जाते हैं। अगर समात भी चली गई है तो नक्स ट्यूबर कॉस्टिकम दें, समात बहाल हो जाएगी, दो एक दिन में बहाल हो जाएगी। ठीक है जी, नेक्स्ट। और अगर उसके पास शस आ रही है तो साथ फ़ौरन एक बात जहन में रखें, साथ ट्रीटमेंट शुरू कर दें, साथ कल्चर लिख के दे दें, ताकि अगली दफ़ा आए तो कल्चर रिपोर्ट भी लेके आए, हो सकता है कोई बैक्टीरिया वो निकल आए, उसको एड्रेस कर लेते हैं। ठीक है जी, ताकि एक तो आपकी कंपिटेंसी, आपकी वो मरीज़ कहेगा इसने मुझे इलाज भी दे, मुझे फ़र्क पड़ गया, साथ ही इसने मुझे टेस्ट रिक्वायर कर लिया, ठीक है ना, फ़ौरन कल्चर लिख दें, कोई बात नहीं। नेक्स्ट, Sudden sensational hearing loss is mostly idiopathic, exact cause of known, not known, 70% cases में वो कहता है कॉज नहीं आता। मेरे पास एक बहुत हाई ऑफिशियल आया, उसने दुनिया जहान वो फिरता रहा, यूके अमेरिका, उसका लॉस हो गया, ये लॉस हो गया। मेरे पास आया, उसने कहा जी मैं क्या क्या हुआ जी, वो तो छः महीने हो गए जी ये लॉस है, कोई पता नहीं चल रहा। वही कहते हैं जी आप इसकी कोई वजह नहीं समझ रहे। मैंने कहा हुआ क्या था? उसने कहा जी बस कुछ ही नहीं हुआ था, नज़ला ज़ुकाम खांसी हुई है, दवाई खाई है, तो बस आस्ता आस्ता ख़त्म हो गया काम। मैंने सिर्फ तीन डोजेज बना के दी हैं, एक नक्स वोमिका की दी है, एक ट्यूबर की दी है, एक कास्टिकम सी एम की एक डोज दी है, दो हफ्ते की दवाई बना के भेज दी है। और मैं आपको बताऊं कि आफ्टर टू वीक्स उसके साथ एक एलोपैथिक डॉक्टर भी साथ थे, आफ्टर टू वीक्स जब वो आया तो उन्होंने कहा जी मेरी सिक्सटी परसेंट तो मैं सुनना शुरू हो गया, और आफ्टर टू मोर मैंने यही रिपीट कर दिया तो वो हंड्रेड परसेंट रिकवरी होगी। तो जब सप्रेशन हो जाती है, ड्रग सप्रेशन हो जाती है, तो फिर लॉस हो जाता है। और इसके पीछे कोई बड़ा मैकेनिज्म नहीं था, लेकिन बात सोच की है, बात क्लिनिकल एक्सपीरियंस की, राइट जी।